हेलो एवरीवन तो चलिए आज हम बनाएँगे बहुत ही सुंदर कुशन कवर्स का डिज़ाइन। इसमें मैंने पिंक फ्लावर्स बनाए हैं। मटेरियल रिक्वायर्ड अब आप लोगों की स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है। चलिए ड्राइंग करते हैं स्टार्ट। इसकी ड्राइंग बहुत ही सिंपल है, पर पहले मैंने इस ड्राइंग को बटर पेपर के ऊपर बनाया है और बाद में अपने कपड़े पे ट्रेस कर लिया है। आप देख सकते हैं ये फ्लावर कितना ही इजी और कितने ही आराम से बन जाएगा। बहुत मुश्किल design नहीं है, बहुत ही आराम से और प्यार से आप इसको बना सकते हैं। ये फ्लावर सबसे बड़े वाला फ्लावर है तो इसको हमने बिल्कुल अपने बटर पेपर के टॉप पे बनाना है। आप देख सकते हैं ये फ्लावर बनके रेडी हो गया है और अब मैंने उसकी पूरी एक नीचे लंबी स्टेम बना ली है। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कैसे। अब इस स्टेम में से आप जगह जगह से छोटी छोटी स्टेम्स और निकाल लेंगे और हम एग्जैक्टली सेम तरीके से अपने और फ्लावर्स बना लेंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं ये मैं सेकंड फ्लावर बना रही हूँ। एग्जैक्टली सेम तरीके से हम हमारे सारे के सारे फ्लावर्स बना लेंगे और ये design कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब हम बनाएँगे हमारे लीव्स। लीव्स बनाने का तरीका बहुत ही इजी है। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने कैसे दिखाया है। एग्जैक्टली सेम तरीके से आप अपने सारे लीव्स बना लेंगे। ये मैंने एक बहुत बड़ा लीफ बनाया है। ये ऐसे बनाना है, लेफ़्ट साइड में एक लीफ बनाएँगे, राइट साइड में एक लीफ बनाएँगे और मिडल में भी आप एग्जैक्टली सेम एक लीफ बनाएँगे, तो ये हमारा बड़ा लीफ रेडी हो जाएगा। अब हमने रैंडमली जगह जगह पर छोटे छोटे से बड्स बना लेने हैं। आप स्क्रीन पे देखिए मैं ये बड्स कैसे बना रही हूँ और ऐसे ही हमने रैंडमली लीव्स बना लेने हैं और ये हमारा design फिर कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये design मुझे किसी ने रेफरेंस के लिए भेजा था, उनको ऐसे cushion covers चाहिए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना हम इसको आप लोगों को भी सिखा दें और मैंने अब इसको अपने कपड़े पे रख के ट्रेस कर लिया है और अब हम करेंगे कलरिंग स्टार्ट। अब मैंने fevicryl का पिंक कलर लिया है और उसकी हेल्प से अपना एक बॉर्डर बनाकर उसको मैंने अपने कपड़े में आप देख सकते हैं कैसे शेडिंग दे रही हूँ। आप भी एग्जैक्टली सेम तरीके से ऐसे शेडिंग दे देंगे। आप ये शेडिंग देते वक्त ये ध्यान रखेंगे कि आप नीचे से ऊपर की ही साइड पे जाएं, ब्रश को ऊपर से नीचे की साइड पे मूव नहीं करना है। अब मैंने लिया है सैलमन पिंक शेड और आप देख सकते हैं उसमें मैं ऊपर की साइड से नीचे की साइड अपने पिंक शेड को, सैलमन पिंक शेड को पिंक में शेडिंग दे रही हूँ। अगर आप नीचे से ऊपर जाएंगे तो पिंक डोमिनेट कर लेगा सैलमन पिंक को और उसका रिफ्लेक्शन नहीं आएगा। आप एग्जैक्टली सेम तरीके से अपने सारे पेटल्स को सैलमन पिंक से शेडिंग दे देंगे। अब हम लेंगे वाइट कलर और आप देख सकते हैं जो मैंने बॉर्डर बनाया है पेंसिल से, उसके ऊपर मैंने वाइट कलर से एक लाइन बना दी है। लाइन बनाने के बाद हम ऊपर से अंदर सैलमन पिंक की तरफ शेडिंग दे देंगे। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने ये शेडिंग कैसे दी है।
इसमें आप ध्यान रखें कि ऊपर से नीचे की ही तरफ ब्रश को मूव करें, अदरवाइज़ वाइट कलर के ऊपर अगर पिंक कलर ज़्यादा लग गया तो वो अच्छा नहीं लगेगा। और हमारा डिज़ाइन अब कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अब मैंने लिया है एकदम क्लीन ब्रश, ये थ्री नंबर का राउंड ब्रश है और उसकी हेल्प से मैं सिंपल खाली ब्रश की हेल्प से, it is a plain brush, इसकी हेल्प से मैं अपने फ्लावर को शेडिंग दे रही हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैं ये कैसे कर रही हूँ, बिकॉज़ ये ब्रश बिल्कुल खाली है तो इससे आपके जो कलर्स हैं वो मिक्स नहीं होंगे, उनमें सिर्फ हल्की हल्की सी शेडिंग आएगी। एग्जैक्टली सेम तरीके से हमने हमारे सारे फ्लावर्स को शेडिंग दे देनी है। अब ये जो बड़ा फ्लावर है, सिर्फ इसके अंदर मैंने थोड़ा सा क्रिम्जन रेड कलर से भी शेडिंग दिया है। आपने अपने सिर्फ टिप के ऊपर कलर लगाना है। आप देख सकते हैं मैंने कैसे लगाया था। सिर्फ टिप के ऊपर कलर लगा के आप हल्का हल्का सा रेड कलर से, क्रिम्जन रेड शेड से अपने फ्लावर में शेडिंग दे देंगे। अगर रेड बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो वो पिंक को डोमिनेट कर लेगा और पिंक शेड का रिफ्लेक्शन एकदम रेड हो जाएगा। मैंने हमारे बड्स में भी एग्जैक्टली सेम तरीके से पिंक, सैलमन पिंक और वाइट कलर से शेडिंग दी है, जैसे पहले फ्लावर में दी थी। अगर आप चाहें तो इसमें सिर्फ पिंक और वाइट की शेडिंग दे दें या सिर्फ सैलमन पिंक और वाइट की शेडिंग दे दें, उससे भी ये बहुत सुंदर लगेगा। और हमारा बर्ड आप देख सकते हैं कि बनने के बाद कुछ ऐसा दिखाई देगा। चलिए अब हम करते हैं लीफ स्टार्ट। लीफ बनाने के लिए जो मैंने बॉर्डर बनाया है पेंसिल से, हम उसका थोड़ा सा डिस्टेंस छोड़ के सैप ग्रीन कलर से उसको पूरा फिल कर देंगे। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि मैंने इसको पूरा का पूरा सैप ग्रीन कलर से फिल कर दिया है और थोड़ा सा कलर मैंने ज़्यादा ही लिया है, कलर को कम नहीं रखा है। अब एग्जैक्टली सेम तरीके से आप अपने सैप ग्रीन कलर को अपने एक दो लीव्स के अंदर और भर लें। और अब हम हमारा लेमन येलो कलर लेंगे और हमारा जो बॉर्डर है लीव्स का उसको बना लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने कैसे किया है। अब दूसरे लीफ के साइड पे भी बॉर्डर बना लें ताकि जो हमारा कलर है उसको फ्यू मिनट्स मिल जाएं ड्राई होने के लिए। और अब हम दे देंगे इसकी शेडिंग। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैं कैसे दे रही हूँ। बाहर लेमन येलो कलर को आप सैप ग्रीन कलर के अंदर मिक्स करने के लिए उसकी शेडिंग दे देंगे। लेमन येलो शेड भी जब आप लगाएंगे तो उसकी क्वांटिटी को थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे, because sap green colour बहुत ज़्यादा डार्क होता है तो वो लेमन येलो को डोमिनेट कर लेगा। आप येलो ज़्यादा रखेंगे तभी वो उसके अंदर प्रॉपर दिखेगा भी और शेडिंग भी आएगी। अब मेरे ब्रश में जो बहुत ज़्यादा कलर हो गया था, देखिए मैंने कैसे उसको अपने हाथ पे लगा लिया और उससे मैं बड्स के नीचे वाले छोटे छोटे से लीव्स बना लूँगी। उससे क्या होगा कि येलो की ऑटोमेटिकली हमारे बड्स के लीव्स में भी शेडिंग आ जाएगी। हल्का सा इस लीफ को और ड्राई होने के बाद हम हल्की सी शेडिंग और दे रहे हैं अपने ब्रश से, कलर को हल्का हल्का शेडिंग और दे रहे हैं। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने कैसे किया है और हमारे सारे के सारे लीव्स अब इसी तरीके से हम रेडी कर लेंगे।
और ये हमारा डिज़ाइन अब कुछ ऐसा दिखाई देगा। और अब हम लेंगे ब्लैक कलर और ट्रिपल ज़ीरो ब्रश और उसकी हेल्प से हम हमारी स्टेम्स को बना लेंगे और हमारे लीव्स के ऊपर हम बॉर्डर दे देंगे और फ्लावर्स पे भी बॉर्डर देना है, बड्स पे भी बॉर्डर देना है। और ये मेरा डिज़ाइन रेडी होने के बाद कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है। अगर आपको मेरी पेंटिंग करने की टेक्निक इजी और सिंपल लगती है, अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपके साथ और भी इजी पेंटिंग करने के तरीके लेके आती रहूँगी। Thank you.